अध्याय बारहवां, Bhasha Evam Shaili. साईं बुल्लेशाह की अधिकतर वाणी काफियों में है। उनके समय सूफियों में काफी लिखने का बहुत रिवाज था। काफी भक्तों के शब्दों या पदों से मिलता हुआ काव्य का रूप है। इसमें कवि किसी परमार्थी विषय को अधिकतर गुरु या परमात्मा के प्यार और विरह को साधारण ढंग से वर्णन करता था। काफी गाए जाने के लिए लिखी जाती थी और कई सूफियों ने अपनी काफियाँ क्लासिकल या सनातनी रागों में बांधी हैं। साधारण लोग सूफियों के तकियों में दायरे की शक्ल से जुड़ जाते हैं और मिलकर काफियाँ गाते हैं। कई बार कव्वाल काफी गाते हैं। काफियों की बोली बहुत सादी और आम जानकारी की होती थी। सूफियों की पंजाबी में लिखी काफियों में अरबी और फारसी के शब्दों और इस्लामी धर्म ग्रंथों के कई उदाहरण भी मिलते हैं, परंतु कुल मिलाकर इनमें स्थानीय भाषा, मुहावरे और सदाचार का रंग प्रधान है। Bulleh Shah ने बारह माह और अठवारे भी रचे हैं और सिहरफियाँ और दोहे भी। बारह माह में वर्ष के भिन्न भिन्न महीनों के द्वारा कवि ने प्रेम और विरह के विषयों को लिया है। सेहरफी, पट्टी या बावन अखरी काव्य का रूप है, जिसमें कवि किसी वर्णमाला के भिन्न भिन्न अक्षरों के सहारे अपने विचार प्रकट करता है। Bulleh Shah, सुल्तान बाहू और दूसरे कई सूफियों ने सेहरफियाँ लिखी हैं। Bulleh Shah की सेहरफियाँ उसकी काफियों की तरह प्रेम और विरह के रंग से ओत प्रोत हैं। इनमें कई सूक्ष्म रूहानी अनुभव बहुत रहस्यमय परंतु आसान बोली में प्रस्तुत किए गए हैं। अठवारियों में भी कवि ने सप्ताह के हर दिन के आधार पर प्रेम और विरह का वर्णन किया है। दोहे में साधारण तौर से कवि दो पंक्तियों में कोई पूरा भाव प्रकट करता है। साईं जी के दोहे बहुत प्रबल और स्पष्ट शैली में लिखे गए हैं। इनमें कर्मकांड और मुल्लाओं, काजियों, पंडितों और तथाकथित विद्वानों पर करारी चोट की गई है। कई दोहों में सूक्ष्म रूहानी रहस्य बहुत सरल परंतु भाव विभोर ढंग से प्रकट किया गया है। शाह हुसैन आदि सूफी कवियों की तरह Bulleh Shah ने बहुत से अलंकार और प्रतीक साधारण पंजाबी जीवन से लिए हैं। इन अलंकारों का संबंध चरखों, पूनियों, गोहड़ियाँ, तकलों, त्रियन, पत्तन, पूर, रस्सी, घड़ा, घड़ोली आदि से है। इस लोक को मायका और परलोक को ससुराल कहा है और आत्मा व परमात्मा के संबंध को स्त्री व पुरुष के रिश्ते द्वारा वर्णन किया गया है।
इसी संबंध को हीर रांझा, सस्सी पुन्नू, सम्मी टोला, यूसुफ जुलैखा, लैला मजनू आदि की उपमाओं द्वारा भी प्रकट किया है। आपने ईरानी सूफियों वाले बुलबुल, चमन, पीर मुगा, मैखाना, शराब, प्याले, सुराही आदि प्रतीकों के साथ कृष्ण, कान्ह, गौओं, वृंदावन, बांसुरी, राम, दहसिर, लंका आदि प्रतीक भी प्रयोग किए हैं। इसी प्रकार कलमे का भाव प्रभावशाली बनाने के लिए शब्द, नाम, अनहद शब्द, अनहद की मुरली, अनहद नाद आदि विशुद्ध भारतीय पदों का प्रयोग किया है। मुर्शिद के लिए गुरु और सदगुरु शब्दों का प्रयोग किया है। मानव शरीर को हरि मंदिर, ठाकुर द्वारा आदि कहा है। प्रत्यक्ष है कि आपने सर्व सांझे विचारों को प्रकट करने के लिए भी और हिंदू मुसलमान दोनों में सरलता से समझी जा सकने वाली मिश्रित शब्दावली प्रयोग की है। साईं जी की बोली अधिकतर पंजाबी है, परंतु आपने कुछ काफियाँ और दोहे हिंदी और साद भाषा के मिश्रित रंग में भी रचे हैं। बारह माह में पंजाबी और हिंदी दोनों भाषाएँ इकट्ठी प्रयोग की हैं। इससे पता चलता है कि आपका भाषा के प्रति बड़ा उदार दृष्टिकोण था। आपका मुख्य उद्देश्य विचारों की अभिव्यक्ति था। जिस भाषा में कोई भाव सरल और सुंदर ढंग से प्रस्तुत हो सका, वो आपने कर दिया। हजरत अनवर अली रोहतगी लिखते हैं कि पंजाब और इसके आसपास के क्षेत्रों में इंसान कामिल हजरत Bulleh Shah का कलाम पढ़ने और गाने का आम रिवाज है, क्योंकि यह कलाम अद्वैतवाद से संबंधित है और इसमें हजरत शाह साहिब ने आध्यात्मिक और वास्तविकता के मोती पंजाब की प्यारी बोली में पिरोए हैं। यह दैविक प्रेम का शक्तिशाली कलाम है, जो परमात्मा के सच्चे भक्तों और प्रेमियों की ऐसी दशा बना देता है जिसका शब्दों में वर्णन नहीं हो सकता। यह कलाम इश्क की आग भड़काता है और तन बदन में आग लगाता है, जो सच्चे भक्तों की आत्मा का भोजन है। आप कहते हैं कि कामिल सूफी फकीरों ने लोगों को अज्ञान की नींद से सावधान करने के लिए अपने कलाम में वास्तविकता अर्थात सत्य का रहस्य भरा, ताकि इस कलाम को सुनकर लोगों के दिल पर चोट लगे और उनको अपनी असलियत का ज्ञान हो। हजरत Bulleh Shah का कलाम भी इसी श्रेणी में आता है। इसमें बिजली जैसा प्रभाव है। इसको सुनने से लोगों पर सन्नाटा छा जाता है और उनके अंदर परमात्मा की याद ताजा हो जाती है।
डॉक्टर नजीर अहमद लिखते हैं कि साईं बुल्ले शाह अपनी बात को घुमा फिरा कर नहीं कहते। उन्होंने जो बात कही है, सीधी कही है, परंतु विचार की तीव्रता और दृष्टि की गहराई इसमें वो प्रभाव पैदा करती है कि कला मुँह देखती रह जाती है। यह सादगी किसी अभ्यास का परिणाम नहीं है। यह वह आदि या प्रारंभिक सरलता है जो खुरदरी भी है और शक्तिशाली भी। परमार्थ के गूढ़ रहस्यों को अरबी, फारसी, संस्कृत आदि भाषाओं के कठिन शब्दों में व्यक्त करने के स्थान पर साधारण लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा में प्रकट कर देना मध्यकाल के सभी संत, भक्त, फकीर कवियों की वाणी का विशेष गुण है, जिसके साईं बुल्ले शाह के कलाम में भी सुंदर दर्शन होते हैं। आपकी वाणी की एक बड़ी विशेषता व्यंग या प्रहार है, जो कहीं सुई की चुभन का रूप धारण करती है और कहीं डंके की करारी चोट बन जाती है। इस व्यंग का सबसे अधिक प्रयोग मुल्लाओं, काजियों, पंडितों, पुरोहितों और तथाकथित परहेजगारों के विरुद्ध किया गया है। कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। आप कहते हैं, इल्मो मियाँ जी कहावें, तंबा चुक चुक मंडी जावें, तेला लेके छुरी चलावें, नाल कसाइयाँ बहुत प्यार, इल्मो बस करी ओ यार, इल्मो बस करी ओ यार। एक और जगह कहते हैं, ਵਾਰੇ ਜਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਨ ਗੱਪ ਛੜੱਪ, ਕੌਡੀ ਲੱਭੀ ਦੇ ਦੇਵਨ ਤੇ ਬੁਗਚਾ ਖਾਊਂ ਘੱਪ। एक और जगह आप कहते हैं, ਵਾਰੇ ਜਾਈਏ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲੀ ਲੈਣ ਪਰਚਾ, ਸੂਈ ਸਲਾਈ ਦਾਨ ਕਰਨ ਤੇ ਅਹਰਣ ਲੈਣ ਛੁਪਾ। साईं बुल्ले शाह के कलाम में ऐसी शोखी और नाजुक ख्याली है जिसका उदाहरण ढूंढ पाना सरल नहीं। हुण किश्ती आप छुपायदा काफी में आप कहते हैं कि वह दयालु प्रभु स्वयं ही वृंदावन का गवाला यानी भगवान कृष्ण बनकर आता है, स्वयं ही लंका पर आक्रमण की रणभेरी बजाने वाला यानी भगवान राम बनता है और स्वयं ही मक्के का हज करने वाला यानी हजरत मोहम्मद बन जाता है। बिंद्रा बन में गौआ चरावे, लंका चढ़ के नाद वजावे, मक्के दा बण हाजी आवें, वाह वाह रंग वटाई दा। मक्का के हज की प्रथा हजरत मोहम्मद के बाद प्रारंभ हुई, परंतु आप दयालु प्रभु के मुकाम हक यानी सचखंड से हजरत मोहम्मद का रूप धारण करके मक्का पहुँचने को मक्के का हाजी बनकर आने का नाम देते हैं, जो बहुत अछूता वर्णन है।
इसी काफी में आगे चलकर आप कहते हैं कि जब मंसूर तुम्हारे पास पहुँचा तो तुमने उसको सूली पर चढ़ा दिया। वह मेरे पिता का पुत्र होने के नाते मेरा भाई है। मैं उसका उत्तराधिकारी हूँ, इसलिए मुझे उसके रक्त का बदला दो। एक और परमात्मा को पिता कहना और फिर उसके पुत्र को अपना भाई कहकर उसके रक्त का बदला मांगना एक अजीब चोंचला है, जो साईं बुल्ले शाह को ही शोभा देता है। आप कहते हैं, मंसूर तुसां ते आया ए, तुसां सूली पकड़ चढ़ाया ए, मेरा वीरना बाबल जाया ए, खून तुसी दियो मेरे भाई दा। इसी काफी में प्रेमिका के रूप में बहुत प्यार भरी अदा में उस दयालु प्रभु को परेशान करते हुए कहते हैं कि अब जो मर्ज़ी हो जाए, मुझे तुमसे दूर नहीं जाना। मैं तेरे सारे भेद खोलकर देखूँगी कि तू किस प्रकार मुझे अंग नहीं लगाता। परमात्मा का डट कर मुकाबला करने वाला और उसको ताने ही नहीं, धमकियाँ तथा अल्टीमेटम देने वाला ऐसा शोख इनकलाबी कहीं कम ही दिखाई देता है। आप कहते हैं, हुण पास तुआडे वसांगी, ना बेदिल होके नसांगी, सब भेत तू साडे दसांगी, क्यों मैनू अंग ना लाईदा? इस प्रकार आपने मुर्शिद या परमात्मा को बुक्कल यानी चादर का चोर कहकर पुकारा है। चोर खतरनाक है, परंतु घर का चोर और बुक्कल या अंदर का चोर तो और भी खतरनाक होता है। दयालु प्रभु को चित चोर कहा गया है, क्योंकि वह छिप छिप कर मन को मोह लेता है और पकड़ने का प्रयत्न करें तो वश में नहीं आता। आत्मा कुंडी में फंसी मछली की तरह है और मुर्शिद छिप छिप कर कुंडियाँ डालने वाला और डोर खींचने वाला मछेरा है। बुल्ले शाह फरमाते हैं, किन्नू कूक सुनावां नी, मेरी बुक्कल दे विच चोर, शाह इनायत कुंडियाँ पाइयाँ, लुक छुप खिंचदा डोर। जिस प्रकार साईं बुल्ले शाह ने अपने महबूब यानी प्रेमी, मुर्शिद या परमात्मा को समानता के स्तर पर आकर ताने दिए हैं, उससे उनका कलाम बिल्कुल स्वाभाविक बन गया है और परमात्मा या गुरु दूर की वस्तु न रहकर अपने किसी निकट के संबंधी या प्रेमी की भांति लगने लगा है। साईं बुल्ले शाह की सारी वाणी में विचारों की निश्चलता तथा निष्कपटता है। यह वाणी बिना प्रयत्न के प्राकृतिक झरनों की भांति दिल की गहरी कंदराओं से निकली प्रतीत होती है। इस वाणी में बेखुदी और बेपरवाही है, मस्ती और खुमारी है, रहस्यमय नजाकत और अलहड़ कोमल शोखी है।
इसमें एक मटक है, दिलेरी और शक्ति है। इस वाणी में सुखांत गीत वाला आनंद है और दुखांत उलाहने की करुणामय वेदना। यह कहीं संगीत की मधुर ध्वनि बन जाती है तो कहीं नृत्य की लयमय छमछमाहट। यह भेद छिपाती है और भेद खोलती भी है। इसकी प्रकृति जितनी सरल और स्वाभाविक है, उतनी ही गूढ़ और अर्थमय है। इसमें प्रेम के तीक्ष्ण अनुभव को ऐसी रवानगी और शक्ति से वर्णन किया गया है कि यह ज़बरदस्ती हृदय की गहरी तह में उतरती चली जाती है। जो कोई एक बार इसको पढ़ लेता है बार बार इसको पढ़ने के लिए विवश हो जाता है।